कॉंगरिस दिल्ली के जाम निला मैदान में शनीवार को मोधी सरकार के खिलाफ भारत बचाओ रैली करेगी इसमें देश भर से कॉंगरिस कारे करता पहुचेंगे शूतरो ने बताया कि रैली में कॉंगरिस का फोकस राहूल गानधी पर होगा साथ ही देश में गिर्ती अर्थ्रवस्था, बढ़ती बेरोजगारी समेट किसानों की समस्याओं जैसे मुद्धे उठाकर सरकार को घेरने का परियास किया जाएगा बताया जा रहा है कि रैली में राहूल गांधी को प्रोजेक्ट करने की योजना है सूतरों ने बताया कि रैली में कॉंग्रेस की अंतरीम अध्यक्ष सोन्या गांधी, पूर्व अध्यक्ष राहूल गांधी, पूर्व परधानवंत्री डॉक्टर मनमोहन सिंग समेट पार्टी के अनेक वरिष्ठ नेता शामिल होंगे पार्टी के वज़ निता सरकार की आर्थिक नितियों पर निशाना साधिये रैली का फोकस मोधी सरकार की नितियों पर पुर्जोर हमला करना है सूतरों के मुताबिक रैली के लिए कॉंग्रेस का नारा मोधी है तो मंदी है होगा सूतरों के मुताबिक टीम राहुल की कोशिश है कि रैली में एक बार फिर राहुल को प्रोजेक्ट और उनके लिए माहोल तेयार करने की योजना है लोग सभा चुनाव 2019 में कोंग्रेस की हार के बाद राहुल गांधी ने पार्टी के अध्यक्ष पत से इस्तिफा दे दिया था ऐसी संभावनाएं भी हैं कि रैली में राहुल गांधी का एक बार फिर पार्टी अध्यक्ष बनने की मांगे उठे पार्टी की नेता ने बताया कि रैली में कोंग्रेस कारेकरता बड़ी संख्या में राहुल गांधी का मास्क लगाए दिखेंगे यूद कोंग्रेस और NSUI रैली में पूरी तरह राहुल का समर्थन करते दिखेंगे कारेकरताओं के हाथ में बैनर पोस्टर जंडे होंगे जो पार्टी निटित्व के लिए राहुल के पक्ष में माहोल तयार करेंगे वैसे अध्यक्ष पक्ष से इस्तीफा देने के बाद राहुल गांधी पार्टी के मामलों में कम ही दखल दे रही है उनका जादतर समय उनके संसदिय शेतर से जुड़ी गती वीदियो में ही जा रहा है हालाकि कॉंग्रेस के कई निताओं ने यह बयान दिये हैं कि राहुल गांधी को वापसी करना चाहिए सोन्या गांधी के पार्टी का अंतरीम अध्यक्ष बनने के बाद यह पहला मोका है जब कॉंग्रेस मेगा रैली का आयोजन करने जा रही है हालाकि इसका मक्सद कॉंग्रेस पार्टी में टीम राहुल की ताकत का परदर्शन करना भी है पहले यह रैली 30 नमंबर को होने वाली थी मगर बाद में संसत के शीत कालिन सतर के मदे नजर इसका समय 14 दिसंबर टै किया गया पूरा देश से लोग 14 तारिक बारत बचाओ जनान दोलन रावल गांधी जी का नेतरुत में वो रहा है पूरा देश का जनता तयार है इस रैली में आएगा पूरा यूद कॉंग्रेस सभी फ्रेंटल का कारेकरता सभी लोग आ रहा है और देश में अभी जनता ने डिसेड कर चुका है दूसरा विकल्प कॉंग्रेस पार्टी है अधरनिया रहुल गांधी जी है इस गुंगे बेरे निकम में सरकार को उकाड के फेकने का इस बारत बचाओ जनान दोलन से स्टार्ट होगा इस देश को उनली रहुल गांधी जी समाल सकता है और रहुल गांधी जी सबका किसानों मज़दूरों जवानों सबी का समस्या लेकि आवाज उटाने का एकी नेता है वह अधरनिया रहुल गांधी जी उनके नेतरटों में आने वाले दिन में इस देश को बचाना इस Constitution को बचाना, इस democracy को बचाने का काम, Congress Party करेंगे. करेंगे, मर्णा के उपर 30,000, उसके उपर लक्ष मी यह rally करेंगे. लर्षानी होनुन की छूब है यह इसे ही लेटेस को बेर पाने किने ये बाल इकन को फिक कर हमारी चैनल से लाइख, शेर और सब्सक्राइब करें हैन्ने वाल